नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Swapnil Shukla है और इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने कोई भी एंड्रॉयड फ़ोन को जो उसमें गूगल का सिक्योरिटी है, अगर आप हार्ड रीसेट करते हैं तो उसे बाईपास कैसे कर सकते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं ये बताऊंगा कि कैसे आप बाईपास कर सकते हैं, चाहे वो कोई भी कंपनी का एंड्रॉयड फ़ोन हो। और ये प्रॉब्लम तब आता है जब आप अपना आईडी या पासवर्ड जो भी हो आप भूल जाते हैं, आपका फ़ोन हार्ड रीसेट करने के बाद वो रिकवरी के लिए मांगता है। तो चलिए इसे देखते हैं कैसे होता है। तो मैंने अपना फ़ोन जो है उसे हार्ड रीसेट किया, तो अभी इसमें मैं ट्राई कर रहा हूँ लेकिन साइन इन नहीं हो रहा है। तो मैं इसमें बैक जाऊँगा और करना क्या है कि आपको अपने कोई भी वाईफाई से कनेक्ट करना है या तो फिर अगर आपके पास फोर जी या थ्री जी नेट हो तो उसे कनेक्ट करना है। तो चलिए पहले मैं अपने वाईफाई से कनेक्ट कर लेता हूँ अपने फ़ोन को, ताकि इसमें इंटरनेट की सर्विस तो चालू हो जाए, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। उसके बिना आप आगे स्टेप फॉरवर्ड नहीं कर सकते हैं। तो चलिए ये हो गया। जैसे ही कनेक्ट हो जाए, अब आपको क्या करना है कि ऐड अनदर नेटवर्क पे क्लिक करके कुछ भी टाइप करना है जो भी आपका मन करे। उसके बाद सेलेक्ट ऑल करके तीन डॉट पे क्लिक करके असिस्ट पर क्लिक करना है। अब आपके सामने ओके गूगल आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको एक एप्लीकेशन सर्च करना है जो हम डाउनलोड करेंगे इसमें। तो उस एप्लीकेशन का नाम है D P C A P K. तो डी पी सी का ए पी के हमें डाउनलोड करके इंस्टॉल करना है। तो जैसे ही वो आ जाएगा, अब आपको A P K mirror dot com से या फिर कोई भी वेबसाइट से आपको सीधा ए पी के डाउनलोड करना है। तो मैं ट्रस्ट करूँगा ए पी के मिरर को। और जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास जो भी ब्राउज़र्स हैं उसके ऑप्शन आ जाएंगे। तो मैं नॉर्मली गूगल क्रोम चूज़ कर लूँगा। और चलिए इसे टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके नो thanks. तो अब ये क्या होगा कि ये यहाँ पे वेबसाइट खुलने लगेगी। तो जैसे ही वेबसाइट लोड हो जाएगी, अब हमें करना क्या है कि इसे डाउनलोड करना है। तो इसका ए पी के हम डाउनलोड कर लेते हैं पहले तो। तो जैसे ही इसका ए पी के डाउनलोड हो जाएगा उसे हमें इंस्टॉल करना है। तो ये यहाँ पे आ गया ऑप्शन, तो चलिए डाउनलोड कर लेते हैं। और मैं आपको बता दूं कि जो नोटिफिकेशन बार है वो काम नहीं कर रहा है। तो आप देख सकते हैं कि नोटिफिकेशन बार काम नहीं कर रहा है। तो जो भी नोटिफिकेशन आया, सपोज़ ये डाउनलोड कंप्लीट हो गया, तो नीचे ऑप्शन आ जाएगा ओपन का। ओपन करके इसे ए पी के पे क्लिक करना है आपको। तो चलिए इसे इंस्टॉल करने के टाइम पे आपको प्रॉब्लम आएगा, तो पहले आप सिक्योरिटीज़ में जाके अननोन सोर्सेज को ऑन कर दीजिए। अब बैक आके फिर से ए पी के को इंस्टॉल करने के ट्राई कीजिए। इंस्टॉल पे क्लिक कर लीजिए, थोड़ा सा टाइम लगेगा, जो भी रिक्वायरमेंट्स है उसे प्रोवाइड कर दीजिए और बस थोड़े से टाइम के बाद ये इंस्टॉल हो जाएगा। इंस्टॉल होते ही हमें इसे ओपन करना है। तो चलिए एक बार ये इंस्टॉल हो जाए तो इसे ओपन करते हैं। थोड़ा सा टाइम लेगा, जी हाँ हो गया। चलिए इसे ओपन करते हैं। अब ओपन करने के बाद जैसा है उसे वैसे ही छोड़ के सेटअप पे क्लिक करना है। तो सेटअप पे क्लिक कर देते हैं हम। अब सेटअप पे क्लिक करके फिर से सेटअप पे क्लिक करना है। इसे भी सेलेक्ट कर लीजिए, सेटअप पे क्लिक कर दीजिए। अब थोड़ा सा टाइम लगेगा और उसके बाद आपको बैक जाना है।
जैसे आप बैक जाएंगे ये एग्रीमेंट आपको एक्सेप्ट करना है, येस करना है, एक्सेप्ट करना है, जो भी आपकी कंपनी का रहेगा उसका आएगा। तो अब आपको आप देख सकते हैं आप फ़ोन के अंदर घुस जाएंगे। तो इसे स्किप कर दीजिए, ऐड अकाउंट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, तो स्किप भी कर सकते हैं। तो मैं इसे स्किप कर देता हूँ, बंद कर देता हूँ। तो आप ये प्रोसेस यहाँ से भी आप अपना अकाउंट ऐड कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो। मैं इसे स्किप कर देता हूँ, आप फिनिश कर देते हैं इसे, और आप देख सकते हैं आप फ़ोन में आ गए। तो लेकिन अभी भी आपका काम ख़त्म नहीं हुआ है, अभी आपको सेटिंग्स में जाना है और इस फ़ोन को सॉफ्ट रीसेट देना है ताकि जो भी इसके अंदर डेटा है, जो जीमेल आईडी सेव्ड है, वो उड़ जाए। तो चलिए पहले इसे हम फैक्ट्री रीसेट दे देते हैं। तो अब जो भी डेटा है सब उड़ जाएगा। उसके बाद जब फ़ोन रीसेट होके ऑन होगा तो आपके पास जो फ़ोन होगा वो एकदम नया फ़ोन होगा, जैसा वो कंपनी से आया था। तो आप उसे जैसा चाहें वैसा यूज़ कर सकते हैं। और हाँ, जो प्रॉब्लम था आपका बाईपास का वो सॉल्व हो गया, आपने अपने फ़ोन को सक्सेसफुली बाईपास कर लिया है। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो भाई लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए इस वीडियो को जिसे भी ज़रूरत हो उसके साथ। और हाँ, कमेंट कीजिए अगर आपके पास कोई भी डाउट हो या फिर सजेशन हो, मैं उसका रिप्लाई करूँगा। और अब मैं आपसे अगले वीडियो में मिलूँगा, तब तक के लिए बाय बाय।